यदि कोई प्रणाली या व्यवस्था काम करने में सक्षम होती है, तब हम कहते हैं कि इस प्रणाली में ऊर्जा है। ऊर्जा विज्ञान की मुख्य संकल्पना है। यह अमूर्त कल्पना है जिसे समझना कठिन हो सकता है। इसे हम गणना, हिसाब का आधार लेकर हम उसे अर्थ देने का प्रयत्न करते हैं। ऊर्जा विभिन्न प्रकार की होती है, पर ऊर्जा के ये सारे रूप या तो गतिज होते हैं या फिर स्थितिज होते हैं। वह ऊर्जा जो स्थिति के साथ जुड़ी होती है उसे स्थितिज ऊर्जा कहा जाता है। ऊर्जा को हम गति में भी और स्थिति में भी दोनों प्रकार से संग्रहित कर सकते हैं। कार्य की तरह ऊर्जा को भी जूल इस इकाई में ही दर्शाया जाता है। गतिज ऊर्जा, यदि गतिज ऊर्जा गति से संबंधित है तब स्वाभाविक है कि वह वस्तु जो गतिमान नहीं है उसकी गतिज ऊर्जा शून्य होगी। हर वह वस्तु जिसमें गति होती है, फिर चाहे वो गति क्षैतिज हो सकती है या लंबवत, हम उसे गतिज ऊर्जा कहेंगे। गतिज ऊर्जा के भी विविध रूप है। कंपित अर्थात कंपन के कारण निर्माण होने वाली ऊर्जा, भ्रमण आवर्तनशील अर्थात वह ऊर्जा जो घूर्णन के कारण निर्माण होती है, और आंतरिक गतिज ऊर्जा अर्थात एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाने के कारण निर्माण होने वाली ऊर्जा। बात को आसान बनाने के लिए हम इस समय सिर्फ अंतरण गतिज ऊर्जा के बारे में ही अध्ययन करेंगे। किसी भी वस्तु की अंतरण गतिज ऊर्जा, याद रखें यहां से अंतरण गतिज ऊर्जा का अर्थ गतिज ऊर्जा ऐसा होगा कि मात्रा दो चरों पर निर्भर होती है। प्रथम चर है उस वस्तु की द्रव्यमान जिसे m इस अक्षर से दर्शाया जाता है, और दूसरा चर होता है उस वस्तु की गति जिसे v इस अक्षर से दर्शाया जाता है। अब एक सवाल उठता है कि कार्य कहाँ जाता है और उसके साथ क्या होता है। हम देख सकते हैं कि कार्य को परिवर्तित करने के विभिन्न मार्ग होते हैं। चलिए इस उदाहरण में कुछ दूरी तक त्वरण हो इसलिए बल का प्रयोग कर देखते हैं। यहां पर कार का स्थिर बल F है, द्रव्यमान m है। कार प्रारंभिक स्थान x शून्य x zero से x है। इसका प्रारंभिक त्वरण u और अंतिम त्वरण v है और दिशा x है। विस्थापन का परिमाण s है। कार का त्वरण बराबर F बटा m अर्थात बल बटा द्रव्यमान है। स्थिर बल के कारण स्थिर त्वरण होता है।
इसी कारण हम गति के तीसरे समीकरण के आधार पर विस्थापन, जिसे हमने s कहा है, उसका संबंध प्रारंभिक और अंतिम वेगों के साथ जोड़ सकते हैं। संपूर्ण बल स्थिर है और विस्थापन से समांतर भी है। इसी कारण कार्य बराबर बल गुणा विस्थापन होता है। न्यूटन के दूसरे नियम के अनुसार कार्य मतलब द्रव्यमान गुणा त्वरण गुणा विस्थापन होता है। अब हम दुगने त्वरण गुणा विस्थापन के स्थान पर v अर्थात अंतिम त्वरण का वर्ग घटा u अर्थात प्रारंभिक त्वरण के वर्ग को रखेंगे। हमारे समीकरण अब इस प्रकार तैयार हो गया है। संपूर्ण कार्य बराबर अर्ध द्रव्यमान गुणा अंतिम त्वरण का वर्ग घटा अर्ध द्रव्यमान गुणा प्रारंभिक त्वरण का वर्ग। इसमें अर्ध द्रव्यमान गुणा अंतिम त्वरण की मात्रा में बदलाव आता है। यह एक महत्वपूर्ण परिणाम है क्योंकि इसी के आधार पर हम उस मात्रा को नाम देने वाले हैं। इस मात्रा या परिणाम को गतिज ऊर्जा कहा जाता है। गतिज ऊर्जा को अर्ध द्रव्यमान गुणा अंतिम त्वरण वर्ग के रूप में परिभाषित किया जाता है, अर्थात हाफ एम वी स्क्वायर्ड। हमने अभी जिस बात को सिद्ध किया वह इस प्रकार थी, किसी वस्तु पर बल लगाने के फलस्वरूप जो संपूर्ण कार्य अर्थात टोटल वर्क होता है, वो कार्य उस वस्तु के गतिज ऊर्जा में परिवर्तन के समान होता है। चलिए अब इकाइयों की जांच करते हैं। द्रव्यमान गुणा अंतिम त्वरण का वर्ग मतलब किलोग्राम गुणा मीटर प्रति सेकंड का वर्ग। एक मीटर को बाहर लें और न्यूटन के दूसरे नियम का प्रयोग करें। कुछ याद आया आपको कि मीटर प्रति सेकंड का वर्ग वास्तव में बल की इकाई है। न्यूटन और न्यूटन गुणा मीटर बराबर जूल्स। इस समीकरण द्वारा यह बात सिद्ध हो जाती है कि किसी वस्तु की गतिज ऊर्जा उस वस्तु के वेग से समानुपाती होती है। इसका अर्थ होता है यदि गति दुगनी हो जाए तो गतिज ऊर्जा चौगुनी हो जाएगी, यदि गति तिगुनी हो जाएगी तो गतिज ऊर्जा नौगुनी हो जाएगी। सारांश, गतिज ऊर्जा अदिश इकाई होती है, इसमें दिशा का निर्देश नहीं होता है। गति त्वरण, बल और गति मात्रा से अलग गतिज ऊर्जा को दर्शाने के लिए उस वस्तु का परिणाम ही काफी होता है। कार्य और स्थितिज ऊर्जा की तरह ही गतिज ऊर्जा को नापने की एसआई इकाई जूल है।